सो हाय गाइस आज हम एक नया वीडियो पे आए हैं जहाँ पे मैं मेनली डिस्कस करूँगा आज एक कंपनी के बारे में। लाइक बहुत सारे जूनियर्स में से लाइक रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भैया उसके बारे में बताइए कि कैसे हाई रेडियस का लाइक फ्रॉम अनपेड मेनली ये किटियंस के लिए लाइक उन्होंने का रिक्वेस्ट पे ये मैं बना रहा हूँ कि कैसे लाइक अनपेड इंटर्नशिप के बाद पेड इंटर्नशिप तक PPO का रास्ता like how to achieve it और क्या डूज एंड डोंट्स है। तो ये मेरे पर्सपेक्टिव से मैं बता रहा हूँ लाइक क्या मैंने किया था, क्या मैंने नहीं किया था, और लाइक मैं जितने दोस्तों को जानता हूँ उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया, तो उसके रिस्पेक्टिवली मैं तुम्हें बता देता हूँ। तो बेसिकली इसका पहले क्या होता है, तुम लोग गूगल फॉर्म भरते हो, उसमें सब कुछ लेते हो, उसका एग्जामिनेशन होता है इसका, जिसमें कोडिंग वोडिंग होता है और एप्टी भी रहता है। अपार्ट फ्रॉम that उसके बाद तुम्हारा सिलेक्शन होता है अनपेड में अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड लोग, fifty fifty percent tech as well as business tech, half of fifty fifty percent पे होता है। उसके बाद आफ्टर that क्या होता है ना, वहाँ दो महीने का इंटर्नशिप चलता है, दो महीने एक डेढ़ महीना का। लाइक 2019 का ट्रेंड क्या क्या है, 2019 में सब लोग का इंटर्नशिप सेम होता था। टू थाउजेंड ट्वेंटी में क्या हुआ कि सेल्स का अलग चलता था, मार्केटिंग का अलग चलता था और कंसल्टिंग का अलग चलता था। Like they select you from the starting from the branch wise, ठीक है, department wise to be accurate, department wise and वही डिपार्टमेंट के हिसाब से वो लोग ट्रेनिंग देते हैं। जैसे सेल्स वाले तो उनको सेल्स रिलेटेड ट्रेनिंग दिया जाएगा, जो कंसल्टिंग है उनको कंसल्टिंग रिलेटेड ट्रेनिंग दिया जाएगा, और जो मार्केटिंग उनका मार्केटिंग के साथ साथ वेब भी एक होता है, ठीक है। तो जो भी तुम जिसमें भी लाइक तुम अच्छे होगे उस हिसाब से तुमको एनालाइज करके कर देगा। तो उसमें ये लोग एनालाइज करके तुमको एक एक डिपार्टमेंट डाल देता है रिस्पेक्टिवली। ज़रूरी नहीं है कि तुम उसी डिपार्टमेंट में रहो, हो सकता है कि एज पर the उनको लगा कि फॉर एग्जाम्पल तुम मार्केटिंग में वो लोग पहले सेलेक्ट किए थे, बाद में लगा कि तुम सेल्स के लिए ज़्यादा बेटर हो, हो सकता है वो स्विच भी कर सकते हो, ठीक है। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट चीज़ में कि उनका आ, फिर PPO का क्या है और पेड क्या क्या है। तो इस पंद्रह सौ में लाइक ये मैं 2019 और 2020 के ट्रेंड में बता रहा हूँ, मेनली 2019 के ट्रेंड में मैं बता रहा हूँ ये पैटर्न जो था। तो फिर क्या होता है कि दो महीना जब हो जाता है तो उसके बाद they select around seven fifty to eight hundred people from tech as well as business मिला के एट हंड्रेड पीपल रहते हैं, जिसमें अराउंड मतलब सब अप्रॉक्सीमेटली मैं बता रहा हूँ क्योंकि एक्यूरेट तो कुछ <laughs> बता नहीं पाता, कोई बता नहीं सकता। तो around seven hundred fifty to eight hundred around बच्चे रहते हैं जिसमें पेड होता है, ठीक है। उसमें तुम्हें स्टाइपेंड मिलता है, you get a good stipend, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम that क्या है कि तुम्हारे फिर तुम्हें ट्रेनिंग दी जाती है, मीन एक्चुअल वर्क अब तुम जो करने वाले हो कंपनी में, और लोग देखते हैं कि लाइक कितना तुम अंडरस्टैंड करते हो, वो तुम्हें कुछ कुछ चीज़ सिखाएंगे और देखना चाहते हैं कि तुम कितना उसको लर्न करते हो, कितना वो चीज़ को सीखते हो, कितना तुम उसको एप्लीकेशन में मतलब यूज़ करते हो, समझ हो ना। कि फॉर एग्जांपल वो तुम्हें कुछ चीज़ सिखाए, तुम उसको रियल वर्ल्ड को एनालाइज करके कैसे यूज़ करते हो। लाइक अगर तुम टेक्निकल में हो तो तुम्हारा कोडिंग वे में तुमको कोई छोटा सा डमी प्रोजेक्ट या कुछ भी प्रोजेक्ट बनाने के लिए तो तुम उसको कितना सीरियसली ले रहे हो। For example if you come on the business track तो बिजनेस में तुम लाइक तुम्हारा अगर सेल्स में हो तो लाइक तुम उसका कैसा बना सकते हो कि डेक होता है जो तुम बनाते हो हम लोग कि लाइक हर क्लाइंट को you have to do something और समथिंग वैसे मतलब जितना अच्छा सेलिंग कैपेसिटी है मार्केटिंग वैसी तो वही देखते कि at the end of the day कितना तुम्हारे अंदर स्किल्स है कि तुम आगे कंपनी में आगे बढ़ सकते हो और कितना तुम कंपनी के थिंग्स को अपने अंदर लेके उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मेनली तुम्हारा स्किल चेकिंग होता है कि तुम कितना काम को सीख सकते हो, जो इंसान जल्दी सीख के काम अच्छा करेगा और लाइक अच्छा काम करेगा उनको ही at the end of the day PPO. मेरे जितने दोस्त सब हैं उनका केस ऐसा ही था कि लाइक जो जितना जिन्होंने अच्छे से काम किया और लाइक डिसिप्लिन रहे और सब कुछ रहा मेंटेन किए तो उनका they got a good job in that. तो यही है journey from unpaid to paid, तो लास्ट में PPO. Thank you.